आपकी अच्छी सेहत का साथी ग्रीन टी बहुत से स्वास्तला प्रदान करती है जैसे कि इसका सेवन करने से आपकी इम्म्यूनिटी को बड़ावा मिलता है साथ ही है हिर्दै रोग के जोखिम को कम करने में भी मददकार है शोट से पता चलता है कि ये कैंसर के खत्रे को भी कम कर सकती है आए आज के इस वीडियो में हम समझते हैं कि ग्रीन टी हमें एक दिन में कितनी लेनी चाहिए फिर देखेंगे ग्रीन टी बनाने का सही तरीका और वीडियो के अंत में हम देखेंगे जादा ग्रीन टी पीने के नुकसान एक दिन में आपको कितनी ग्रीन टी पीने चाहिए दुनिया भर में चाय पीने की संस्रुती में स्वभाविक रूप से एक दिन में 2-3 कप ग्रीन टी पी जाती है इसके बहुत से स्वासलाब भी हैं कैंसर शोट करताओं का मानना है कि एक दिन में 3-5 कप ग्रीन टी पेट की कैंसर को कम करने का एक शक्तिशाली तरीका है शोट से पता चलता है कि यदि आप दिन में 3-5 कप के बीच ग्रीन टी का सेवन कर रहे हैं तो आपको बहुत से स्वास्थलाब मिल सकते हैं लेकिन ये जरूरी है कि चाय को ठीक से बनाया जाए चाय का ठीक से पानी में सोक होना जरूरी है ताकि उसके न्यूट्रियन्स और आंटी ओक्सिदन गुण पानी में अच्छे से समा जाएं आप चाहें तो ग्रीन टी का सेवन खाली पेट भी कर सकते हैं खाली पेट ग्रीन टी का सेवन करने से भी बहुत फायदा होता है ग्रीन टी की गुडवक्ता जितनी जादा होगी उतना ही ज्यादा आंटी ओक्सिदन लाप राप्त होगा आईए देखते हैं कि green tea बनाने का सही तरीका क्या है वैसे तो green tea बनाना बहुत आसान है लेकिन हम जैसे अपनी भारतिये चाय बनाते हैं वैसे ही लोगों को लगता है कि green tea को भी खूप करकाना चाहिए और उबालना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है यदि green tea को अधिक कड़काया जाए तो उसमें मौझूद पैलिफोनल्स जो हमें स्वास्तला प्रदान करते हैं वैं चाय को कड़वा बना देंगे एक पौफिक्ट कप green tea बनाने के लिए आपको चाहिए बस एक कप पानी और एक green tea bag आप चाहें तो खुली हुई green tea भी ले सकते हैं एक कप पानी को खूब अच्छे से उबाल लीजे और उसे गैस बंद करके 2-3 मिनिट ऐसे ही छोड़ दीजे उसके बाद एक कप में green tea bag रखकर कप में यह गर्म पानी डाल दीजे बैक को कप में 3-4 मिनिट तक ऐसा ही छोड़ दीजे फिर उसे बाहर निकाल ले आपकी perfect green tea तैयार है इसका आप sip-sip करके आनंद उठाइए जादा green tea पीने का नुकसान हाला कि green tea पीने के स्वास्तलाब है लेकिन कुछ लोग दिन में 10-12 cup तक green tea पी लेते है हमें यह समझना जरूरी है कि green tea पानी का replacement नहीं है green tea में tannin मौजूद होता है जो folic acid के अफशोशन को कम कर सकता है folic acid एक महत्वपून vitamin है जो जर्म दोश को कम करने में मदद करती है यदि आप pregnant है या फिल pregnant होने की कोशिश कर रही है तो आपको एक दिन में 2 cup green tea से जादा नहीं लेना चाहिए हो सके तो green tea बिलकुल भी ना पीए यही नहीं green tea शरीर में iron के अफशोशन में भी हस्तक शेप करती है आप सुनिश्चत करें कि आप green tea खाने के साथ नहीं पी रहे है breakfast, lunch और dinner के बीच के समय में आप इसका सेवन कर सकते हैं green tea एक बहुत बढ़िया drink है और इसके बहुत से स्वास्तलाब भी है लेकिन सभी अच्छी चीजों की तरह इसका भी सेवन moderation में ही या फिर limit में ही करना चाहिए दिन भर में 3-5 cup green tea पीना सबसे बहतर है यह जरूरी है कि आप अच्छी quality की green tea ही खरीदें जो आपको बहतरीन स्वास्तला प्रदान कर सके Friends, आज के इस वीडियो में बस इतना है आशा करती हूँ आपको ये वीडियो सहायक और जानकारी पूम लगा है तो क्रिप्या इस चैनल को like को subscribe करें और अपने friends और family के साथ भी share करें शायद किसी की मदद हो जाए Thank you for watching this video, meet you next time Until then stay happy and healthy